जय श्री कृष्ण आप सभी को। कैसे हैं आप? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके YouTube channel Hare Krishna Vastu tips में। जैसे कि आप सभी को पता है 10 नवंबर दिन है शुक्रवार और इस दिन पड़ रही है धनतेरस। जी हाँ, कार्तिक महीना चल रहा है। कार्तिक मास की अमावस्या के दिन दीपावली का पर्व मनाया जाता है और उसके दो दिन पहले होती है धनतेरस त्रयोदशी की तिथि के दिन। इस दिन से हमारा जो हिंदू का महापर्व है वो शुरू हो जाता है। बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए ये दिन बहुत ही ज़्यादा खास विशेष होता है। धनतेरस के दिन कई तरह की चीज़ों की खरीदारी की जाती है और माँ लक्ष्मी की विधि विधान के अनुसार पूजा की जाती है। इस दिन धन्वंतरी भगवान की पूजा की जाती है, जिससे आपके अन्न धन के भंडार भरे रहते हैं। मगर क्या करें, अगर लोग बहुत महंगी महंगी चीज़ें, बड़ी बड़ी चीज़ें खरीदते हैं, सोना चांदी खरीदने का विधान है, अगर जो नहीं खरीद सकते, जिनके सामर्थ्य ही नहीं है या कुछ ऐसे गरीब लोग, तो वो क्या करें? क्या उनको माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त नहीं होगा जिनकी क्षमता नहीं है? तो ऐसी स्थिति में क्या करें? तो आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे ही उपाय लेकर आई हूँ कि जब आपकी क्षमता नहीं है और आपको क्या माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त नहीं होगा? क्यों नहीं होगा? माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होगा। सिर्फ आपने कुछ चीज़ें इस तरीके से कर लेनी है जिससे कि माँ लक्ष्मी की असीम कृपा दृष्टि आपको प्राप्त हो जाए। तो माँ की असीम कृपा दृष्टि प्राप्त करने के लिए आज मैं आपके लिए ऐसे ही उपाय लेकर आई हूँ जो आपने धनतेरस वाले दिन करना है। ऐसी छोटी छोटी दो दो रुपए की चीज़ें हैं जिन्हें अगर आप सही तरीके से खरीदते हैं और सही तरीके से उनका इस्तेमाल करके माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना करते हैं तो आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की असीम कृपा दृष्टि बनी रहती है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, कमेंट्स बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें। तो आज मैं आपके लिए कुछ ऐसी ही चीज़ें बताने जा रही हूँ जो आपने धनतेरस वाले दिन खरीदनी है और समय है इसका साढ़े पाँच से लेके आठ बजे तक का जो बीच का समय खरीदारी के लिए भी अच्छा है, साथ में माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना करने के लिए भी बहुत ही अत्युत्तम है। तो चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, ये चीज़ें ज़रूर से ज़रूर खरीदनी चाहिए जिससे कि वाकई में माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आपके घर में स्थिर रूप से वास करती हैं। तो चलिए जान लेते हैं वो चीज़ें क्या हैं। तो सबसे पहली चीज़ है पान के पत्ते। माँ को पान बहुत ज़्यादा अधिक प्रिय है, तो आज के दिन आपने पान के पत्ते ज़रूर लेने हैं। पाँच पाँच पान के पत्ते लें, उनको माँ लक्ष्मी को अर्पण कर दें और इसकी पूजा आप दीपावली तक करें। तीन दिन लगातार आपने इन पांचों पत्तों की पूजा आराधना करनी है और दीपावली के अगले दिन इन्हें आप जल प्रवाहित कर दें। तामुल पत्र से माँ लक्ष्मी बहुत ज़्यादा अधिक प्रिय होती हैं, तो ये आप पत्ते ज़रूर से ज़रूर लेके आएँ। अब दूसरी चीज़ है कछुआ।
धातु के बने हुए कछुआ घर में रखना बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है। मैं आपको बता दूं कि हमारे शास्त्रों में भगवान श्री हरि विष्णु का एक रूप कछुआ भी है। समुद्र मंथन में कछुए का ही प्रयोग किया गया और समुद्र मंथन हुआ। तो कछुआ घर में रखना बहुत शुभ होता है। इसे घर की उत्तर दिशा में रखें, मगर ध्यान रखें इसका मुख अंदर की तरफ हो। आप इसे ऑफिस में, दुकान में या घर पे कहीं भी रख सकते हैं, उत्तर दिशा में रखें, आपको धन में वृद्धि होती है। तीसरी चीज़ है चरण कमल। जी हाँ, बहुत छोटी चीज़ है मगर ये लोग लाना भूल जाते हैं। आज के दिन माँ के चरण कमल ज़रूर लेकर आए घर, और जो नहीं ला सकते हैं उनके लिए मैं एक उपाय बताती हूँ। अपनी चौखट को हल्दी से लीप लें और कुमकुम से माँ के चरण कमल दोनों तरफ बनाएं, पुष्प अर्पण करें, अक्षत अर्पण करें और उसके बाद वहाँ पे एक दीपक प्रज्वलित करके माँ से प्रार्थना करें कि हे माँ, हम निमंत्रण देते हैं, आप हमारे घर पधारिए। सबसे सरल, बहुत ही आसान है, कुछ खरीदने की आवश्यकता नहीं। ये पूजा ज़रूर से ज़रूर करें। इस तरह से भी आप माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। चौथी चीज़ है श्रीयंत्र। अब श्रीयंत्र ज़रूरी नहीं कि आप महंगे ही लेके आए, आप पेपर पे बने हुए श्रीयंत्र भी इस दिन ला सकते हैं। तांबे पे पात्र पे कोई भी बने हो उस पात्र पे ला सकते हैं। चांदी का रखना और अति शुभ होता है। तो आप इस दिन श्रीयंत्र बने हुए ज़रूर लेकर आएँ और उसे अपने मंदिर में स्थापित करें और उसकी पूजा आराधना करें। एक ढेरी बना लें चावल की और उसके ऊपर रख कर फिर इसकी पूजा आराधना करके उसे लाल कपड़े में बांध के अपने तिजोरी में रख दें। इससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है, आपके घर में हमेशा बरकत और सुख समृद्धि बनी रहती है। पांचवी चीज़ है धनिया। जी हाँ, आज के दिन आप आधा किलो धनिया लेकर आएँ। इसे थोड़ा सा धनिया आप एक लाल कपड़े में लपेट के अपने मंदिर में माँ लक्ष्मी को अर्पण करें, थोड़े से छींट दें और अपने घर की चारों दिशाओं में रखें। थोड़े से धनिया साबुत आप किसी भी बर्तन या जार में अपने रसोई घर में रखें और थोड़े से धनिया को आप अपने गमले में किसी में डाल दें। जल्दी ही उसमें जब पत्ते निकल आए तो उन पत्तों को आप ग्रहण कीजिए। इससे आपके घर में हमेशा सात्विकता बनी रहती है और माँ लक्ष्मी कृपा दृष्टि होती है। मगर ध्यान रखिएगा, ये धनिया जो उग जाए ये किसी और को बिल्कुल भी मत दीजिएगा, ये अपशगुन होता है। अब बात करते हैं छठा। छठी चीज़ है हल्दी। जी हाँ, हल्दी का रंग होता है पीला, जो भगवान श्री विष्णु को बहुत ज़्यादा अधिक प्रिय है। साथ में ही हल्दी से माँ लक्ष्मी आकर्षित होती हैं और भगवान श्री गणेश का स्वरूप माना जाता है हल्दी। तो पांच हल्दी की गांठ लाएं और लाके इसे लाल कपड़े में बांध के अपने तिजोरी में रखें और कभी भी अपने घर से हल्दी खत्म नहीं होने दें। अपने रसोई घर में हल्दी की सात गांठें किसी भी बर्तन या जार में ज़रूर से ज़रूर रखें। अब है सातवीं चीज़ खील बताशे। जी हाँ, चावल की नई खेती हो चुकी है, उसी से बनते हैं खील। तो इस दिन अपने घर में ज़रूर से ज़रूर आप खील बताशे खरीद के लेके आए। खीलों का रंग होता है सफ़ेद, जिससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है। शुक्र ग्रह का रंग सफ़ेद है, चावल चंद्रमा का प्रतीक है। इससे आपके घर में हमेशा धन संपदा बनी रहती है।
आठवीं चीज़ है कमल गट्टे। देखिए, कमल गट्टे माँ लक्ष्मी का स्वरूप माने जाते हैं। माँ को कमल गट्टे अर्पण किए जाते हैं। आज के दिन आप कमल गट्टे की माला ज़रूर लेकर आएँ और दीपावली के दिन जब आप पूजा आराधना करें तो ये माला आप माँ लक्ष्मी को अर्पण करें। इससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और जब भी कभी आप माँ लक्ष्मी का मंत्र का जाप करना चाहते हैं, शुक्रवार के दिन अवश्य करें तो वो आप इसी ही माला से जाप करके फिर से ये माला माँ को अर्पण कर दें। इससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न रहे, आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहेगी, कर्जा दूर होगा और कहीं ना कहीं से धनागमन के रास्ते हमेशा खुले रहेंगे। नौवीं चीज़ है नमक। आज के दिन नमक ज़रूर खरीदना चाहिए। नमक खरीद के लेकर आए अपने किचन में, उसी नमक को किसी जार में, कांच के बर्तन में रखेंगे। नमक हमेशा कांच में रखना चाहिए। कांच के जार में रखें, उसी नमक को आप फिर उस दिन से इस्तेमाल करें खाने में। थोड़ा सा नमक आप रोज पोछे में के पानी में डालें और अपने घर में पोछा लगाएँ उससे। तो इस तरह से करने से आपके घर में हमेशा बरकत बनी रहेगी, नेगेटिविटी दूर रहेगी। अगर आपके घर में नज़र हाई दोष बहुत ज़्यादा है तो एक कटोरी ले ले कांच की, उसको नमक से भर दें और भर के इसे अपने घर की उत्तर पूर्व दिशा में रख दे। इससे नज़र दोष, हाय दोष सब दूर होती है। किसी की नज़र या नेगेटिविटी आपके घर में प्रवेश नहीं करती है। दसवीं चीज़ है शंख। इस दिन दक्षिणावर्ती शंख ज़रूर खरीद के लेके आए। शंख को जो है वो माँ लक्ष्मी के भाई के स्वरूप में माना जाता है। इसे समुद्र मंथन से शंख भी निकले थे। तो आप इस दिन दक्षिणावर्ती शंख लाएँ और चावल अक्षत ले लें, उसके आप पीले हल्दी से रंग दें और फिर इस शंख के अंदर भर दें और इसी में डाल दें तांबे का सिक्का और इसे लाल या पीले कपड़े में बाँध के इसकी पूजा आराधना करें और फिर अपने तिजोरी में रख दें। इससे भी माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आपके घर में सुख समृद्धि बरकत बनी रहती है। ग्यारहवीं चीज़ है मिट्टी का घड़ा। इस दिन मिट्टी का कुछ ना कुछ सामान ज़रूर खरीदना चाहिए। मिट्टी के हाथी खरीद खरीद सकते हैं, मिट्टी का घड़ा, मटका, सुराही कुछ भी खरीदें। आप मिट्टी के दिए ज़रूर खरीदें और मिट्टी का घड़ा अगर आप खरीद के लाते हैं तो उसे हमेशा अपने घर की उत्तर दिशा में भर कर पानी से रखें। इससे आपके घर में कभी भी पैसों की कमी नहीं होती। कहते हैं ना कई लोग कि पानी की तरह पैसा हमारा आया और बह गया। तो जो ये कंडीशंस किसी की बनती है कि पैसा खर्च हो जाता है, हमें पता भी नहीं चलता, पैसा आपके घर में टिकना शुरू हो जाता है। तो हमेशा अपने इस मटके को पानी से भर के उत्तर दिशा में रखें। ग्यारहवीं चीज़ है, बारहवीं चीज़ है गणेश लक्ष्मी जी की प्रतिमा। इस दिन देखिए जो भी लोग खरीदते हैं तो ज़रूर से ज़रूर गणेश जी और लक्ष्मी जी की प्रतिमा अवश्य खरीदें। चांदी के खरीद सकते हैं, चांदी के खरीदे खरीदे, किसी धातु के खरीदे, मिट्टी के खरीदे, मगर खरीदना बहुत शुभ होता है। आप पेपर के बने हुए भी ले सकते हैं। देखिए आपकी जैसी क्षमता हो, आप अपनी क्षमता अनुसार ही इस कार्य को करें। आप पेपर पे बने हुए लक्ष्मी गणेश जी भी खरीद सकते हैं। तो ज़रूर से ज़रूर इस दिन लक्ष्मी गणेश जी की प्रतिमा अवश्य खरीदें और उसकी फिर पूजा आराधना करें। तेरह चीज, तेरहवीं चीज जो है पीतल के तांबे के बर्तन। देखिए इस दिन लोग बर्तन बहुत खरीदते हैं, मगर मैं आपको बता दूं <coughs> कि लोहा खरीदना अशुभ माना जाता है तो स्टील के बर्तन ना खरीद के आप तांबे, पीतल के बर्तन खरीदे, कांसे के बर्तन खरीदे, वो ज़्यादा शुभ होता है। सोना चांदी देखिए अगर आप नहीं खरीद सकते तो पीतल तांबे के बर्तन तो खरीद सकते हैं। छोटा सा ही सही, कोई छोटी से दिया ले लिया आपने, कोई छोटी सी चीज़ ही ले ले, वो शुभ होता है। तो आप कोई छोटा सा ही पीतल या तांबे कांसे का बर्तन ले लें। और अब है चौदह नंबर झाड़ू। इस दिन दो झाड़ू ज़रूर खरीदें और जो झाड़ू आप खरीदें, एक झाड़ू तो आप किसी भी मंदिर में चुपचाप दान करें, किसी को पता नहीं चले। और एक झाड़ू आप अपने जहाँ पे आप पूजा करेंगे वहाँ पे रखें और उस दिन आपने धनतेरस वाले दिन इस झाड़ू की पूजा करें, तभी आपने इस्तेमाल करना है। आप इस पे हल्दी कुमकुम तिलक लगाएं, अक्षर छिड़के और लाल कलावा जो धागा होता है वो इस पे बांधें और माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करें, मस्तक पे लगाएं इस झाड़ू को कि आपके घर में हमेशा बरकत बनी रहे और आपके घर की नेगेटिविटी को ये हमेशा निकालता रहे और आपके घर की दरिद्रता बाहर निकाले और आपके घर में बस माँ लक्ष्मी का ही वास हो। इस तरह से आप झाड़ू ला के उसकी पूजा करके फिर ही उसको इस्तेमाल करना शुरू करें। और पंद्रहवीं चीज़ है सबसे छोटी लक्ष्मी कारक कौड़ियाँ। इस दिन आप कौड़ी ज़रूर खरीद के लेकर आएँ। ग्यारह की संख्या में आप कौड़ियाँ खरीद लें। इसमें से आप माँ को अर्पण करें, हल्दी के पेस्ट में केसर में मिला के इसको रख दें और फिर दिवाली वाले दिन इन्हें निकाल के पूजा आराधना करके आप इसे लाल कपड़े बांध के अपने धन रखने के स्थान पे रख दें। इस तरह से आप ये जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं ज़रूर से ज़रूर खरीदें। माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं इन चीज़ों से भी और आपको उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है। आपके घर में सुख समृद्धि और बरकत बनी रहती है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मुझे आज्ञा दीजिए, फिर आती कुछ ऐसी ही जानकारी के साथ में। जय श्री कृष्ण और आप सभी को धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएं।